भाई मैं हो गया हूँ रेडी। ऐसा कुछ बाहर का मौसम बहुत प्यारा है, बारिश हो रही है और बारिश अभी बंद हो गई है। बड़ा प्यारा हो रहा है मौसम भी। तो भाई सही टाइम पे आए हैं भाई घूमने भी। मौसम सुबह से जब से चले हैं ना, सोचा था कि गर्मी होगी, लेकिन भाई वेदर बहुत अच्छा था। चलते हैं, हम निकलते हैं bhangarh के लिए क्योंकि रेडी हो चुके हैं। तो दोस्त भी सारे रेडी हो गए हैं। बहुत नाम सुना है bhangarh का, चलो निकलते हैं और बाहर देख के आते हैं। बारिश तो बंद हो गई है, बस चलते हैं। रात फाइनली ब्रेक लिया क्योंकि भूख लग रही थी बहुत ज़्यादा यार। और फिर 200 किलोमीटर राइड कर भूख बहुत ज़ोर की लग रही थी। और होटल में चेक इन किया, फिर वहाँ से निकल गए bhangarh के लिए। अब रास्ते में ये ढाबा है तो कुछ खाते हैं, फिर आगे निकलते हैं। भाई आ गया अपना खाना, ये कढ़ाई पनीर, चना मसाला, दाल फ्राई, रोटी आ रही है अभी, और खाते हैं। भूख बहुत तेज लगी है, खा के फिर निकलते हैं आगे। भाई खाना खा लिया, मज़ा आ गया खाना खा के, और बारिश भी रुक गई है। अब चलते हैं bhangarh की तरफ। भाई लोग कहते हैं कि rajasthan में भाई गर्मी बहुत पड़ती है, भाई देखना नज़ारा यहाँ कितनी ग्रीनरी है भाई, ये देखो क्या नज़ारा है। जो alwar से bhangarh के लिए जो रूट है ना यार, वो बहुत ही प्यारा है। क्या व्यूज़ है भाई, देख के ये देखो रोड भी कितनी प्यारी है भाई। कोई ऊपर आके देखा है, क्या व्यू है यार, क्या मस्त व्यू है। ये देखो और ये देखो, ये चेक करो भाई, क्या ही मस्त व्यू है। ये देखो हम देखो भाई क्या हाल है, ये आ गए, देखो ये आ गए भाई हमारे। क्या मौसम हो रहा भाई, क्या मजा आ रहा भाई, कैसा लग रहा है?
ये मजे मजे में ऐसे ऐसे आ रहे हैं।
ओए होए भाई हम पहुंच चुके हैं यहाँ पर bhangarh, और ये एंट्री है, चेक पोस्ट से बना रखी है। और यहाँ पर 20 रुपीज़ बाइक का है और 50 रुपीज़ कार का है। ये एंट्री फीस यहाँ की 20 रुपीज़ है। और ये ऐसा कुछ एंट्रेंस है। तो भाई गाइड साहब से पूछते हैं यहाँ की जो हिस्ट्री है और इसको किसने बनाया था। तो चलिए गाइड साहब के पास चलते
हनुमान गेट है, ये किले की पूरी वॉल है, प्रोटेक्शन वॉल है। और ये 2 किलोमीटर है, 5 गेट है इसमें पूरे। हनुमान गेट है, 2 गेट इधर है ना, Lahori gate, Ajmeri gate, Delhi gate.
मत लो। हाँ, अरे हम लोग आएंगे ना, हम है ना शाहरुख खान।
और ये देखो पूरे 5 गेट में देखो दिल्ली गेट है और फुलवारी गेट है। दिल्ली गेट से मुगल सेना आती थी यहाँ पर, और फुलवारी गेट की जगह राजाओं के मालिक फूलों की खेती करते थे, इसलिए फुलवारी गेट बोलते हैं।
अच्छा,
इधर की साइड है वो इस टाइम, हाँ क्लोज है अब, बंद है वो सारे।
हैं।
हाँ हाँ, तो देखो, हाँ देखो ये 16th century में बना था ये फोर्ट, और 21 सेंचुरी चल रही है, यानी 500 ओल्ड मॉन्यूमेंट है ये।
अभी बंद हो गए हैं।
और भगवंत दास के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था, जो जयपुर के शासक हुआ करते थे पहले वो। उसके बाद में देखो ये यहाँ से लेकर और अपन लास्ट तक जाएंगे ना तो पूरा मार्केट था पहले, ये सारा दुकानें थी ये पूरी।
अच्छा, ये सारे जो पत्थर ये सब रखे हुए हैं, ये सारे बाजार था एक तरह का।
हाँ दुकानें थी, ये मार्केट था पूरा। ऊपर जो बना हुआ है ना वो चेक पोस्ट होता था, वॉच टावर, हाँ सुरक्षा के लिए।
अच्छा, ये वो सामने जो बना ऊपर कि
तो ये देखो पूरा 3,
अभी वहां तक जाने का रीच है क्या? Watch tower?
हाँ जाते हैं, देखो ट्रैकिंग करके जाते हैं लोग ऊपर। देखो 3 मार्केट थे। ये फर्स्ट में किसान मार्केट होता था पहले, हाँ किसान मार्केट था।
ये सारा ये पहले।
क्या था, 16वीं सदी में थोड़ा मुद्रा का प्रचलन कम था, तो किसान लोग अनाज लेके आते थे और बदले में सामान लेके जाते थे, इसलिए किसान मार्केट बोलते हैं।
ये भाई देख लो भाई कितना खंडर हो चुका है ये किला, और एशिया का मोस्ट हॉन्टेड प्लेस है। ये देखो पूरा अबेंडेंट हो चुका है। ओ
सर किसी को सुन नहीं रहा है ना, सब वीडियो में ही क्या
कौन सी हवेली थी?
डांसर हवेली।
डांसर हवेली।
हाँ, मुजरा होता था इसमें ये मुजरा जी।
अच्छा ये,
और इसको जो करण अर्जुन फिल्म में जो करण को सपने में अपना पुराना घर याद आता है ना, तो इसी घर को दिखाया था इसे
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, इस घर को दिखाया था वो।
बताते हैं इसमें आज भी देखो चुड़ैल है। और हाँ, तो और इसके नीचे देखो, पहले यहाँ लोग आसपास के लोग तीसरे खैर भी नहीं आते थे देखो यहाँ पर, क्योंकि इसमें यहाँ के जो चुड़ैले वगैरह होते थे ना, उनका साया होता था एक तरह से इस जगह पर।
बरगद के पेड़ में। हाँ इसकी तो बहुत कहानी है। चलते चलते बताते हैं।
तीसरे खैर कोई नहीं आता था पहले, 15।
जो चार टेम्पल बता रहे थे उसमें से चार में से ये भी एक टेम्पल है।
हाँ, एक है तो उसका फोटो कॉपी टाइम आगे बना हुआ है उसका मंदिर में।
तो टेम्पल में जाते हैं लोग?
हाँ, जाते हैं ना पूरे में,
अब अगली बार या वो भी डरते हैं जाने से।
नहीं नहीं जाते हैं टेम्पल। शहर था पूरा तबाह हो गया था। और यहाँ के जो लोग थे ना, 80% लोग तो देखो निकल के चले गए थे यहाँ पर।
हाँ, अच्छा
तो 80% लोग जाके आमेर, जयपुर और जयगढ़ जाके बस गए थे।
ओके।
तो 80% लोगों ने जो यहाँ से गए थे, उनसे पहले जयपुर को जयनगर के नाम से जानते थे। तो यहाँ के लोग गए, उन्हीं से नया जयपुर बना 1727 में। तो इसको ओल्ड सिटी ऑफ जयपुर बोला जाता है। ये पुराना जयपुर था सारा।
ये ओल्ड सिटी हो पुराना।
हाँ, पुराना जयपुर था। और जो लोग 10 से 20% लोग तांत्रिक के शराब में देखो यहाँ मारे गए थे, तो उन्हीं लोगों के बारे में ऐसा बताते हैं कि उन्हीं लोगों की आत्माएं एक तरह से विचरण करती हैं। इसी कारण इसको देखो भूतों के bhangarh के नाम से या हॉन्टेड पैलेस या भूतिया महल के रूप में जाना जाता है। तो देखो जैसे जैसे देखो ये भूतों के bhangarh के नाम से फेमस हुआ, उसके बाद में देखो काफी रिसर्च वगैरह हुई। बड़े बड़े जो पैरानॉर्मल एक्सपर्ट होते हैं ना, जो भूतों पर रिसर्च करते हैं, उन्होंने यहाँ पर जगह जगह पर कैमरे वगैरह लगाए, हाई मास कैमरे लगाए।
हाँ हाँ। हम्म
जो पैरामीटर होते हैं रेडिएशन, जो नेगेटिव पॉजिटिव एनर्जी को जो इंडिकेट करते हैं, वो लगाए गए जहाँ पर।
हम्म।
और उनके साथ में देखो कुछ बड़े बड़े चैनल थे, जैसे डिस्कवरी फिर फाइल हिस्ट्री चैनल वगैरह है। यहाँ चाइना में एक जगह है, बीजिंग शहर में एक जगह है, वो पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर bhangarh है, तीसरे नंबर पर कुलधरा है।
अच्छा। बीजिंग। कुलधारा, कुलधारा विलेज।
हाँ, उनका रखा है उधर जाने के लिए कि टाइगर रिजर्व सरिस्का में आते हैं। तो देखो इसमें लेपर्ड है, तेंदुए हैं, जंगली जानवर है, उनका प्रभाव है।
उधर जंगल में उधर।
हाँ, और ये जो देखो महल के ऊपर चढ़े हुए ना लोग, तो चौथा फ्लोर है, तो वो पूरा खंडर है, उसके जस्ट नीचे दरवाजे से दरवाजे से बने हुए हैं ना, ये तीसरा फ्लोर है।
हाँ। अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
तो उसके जस्ट नीचे दो फ्लोर है ना, फर्स्ट और सेकंड, उनको क्लोज कर दिया क्योंकि 2009-10 में कुछ लोग सेकंड फ्लोर से नीचे तहखानों में चले गए थे खुफिया रास्तों में, तो अंदर जाने से दम घुटने से डेथ हो गई थी। इसके बाद फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर को बिल्कुल क्लोज कर दिया।
बंद कर दिया।
जितने भी इसमें खुफिया रास्ते थे ना, वो भी टोटल सारे बंद कर दिए। और ये बीच में बना हुआ है ना, ये स्टेज होता था, तो राजा महाराजा के टाइम जो आर्ट ऑफ कल्चर के कार्यक्रम होते थे, रामायण, रामलीला, रामायण नाटक वगैरह, जो भी पब्लिक मीटिंगें होती थी और पूरा आयोजन होते थे, जनता दरबार लगता था वहाँ पर, तो लोग इसमें बैठते थे और पूरा आनंद लेते थे इसी एरिया के सारे के सारे।
हम्म।
अब देखो ये मंदिर ये मंदिर और एक वो मंदिर मंगला देवी जी का केसरा है।
अच्छा हाँ वो उधर है।
हाँ, इसमें देखो तीनों चारों मंदिरों में किसी में पूजा नहीं होती है अब, क्योंकि इनमें जो पहले पूजाएं होती थी तो इनमें नीलम की मूर्तियां थी, तो बाद में जाके राजा महाराजाओं के बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी ना, अंग्रेज लोग आए थे तो लेके चले गए।
हाँ
उसके बाद में देखो इसमें पूजा वगैरह होती नहीं है। पूजा होती है हनुमान जी की होती है, और वो मंदिर है ना काल भैरव का, वहाँ होता है। इसलिए पूजा की जाती है कि पहले यहाँ की नेगेटिव एनर्जी थी ना, भूत जिंद, यहाँ के जो बड़बंद वगैरह जिंदात, तो पहले गाँव तक प्रभावित करते थे लोगों को। तब से ये पूजा अर्चना यहाँ शुरू हुई है। तब से देखो हाँ, ये नेगेटिव एनर्जी जो वो दीवार है ना, वहाँ तक प्रभाव होता है।
यहाँ से आगे नहीं जाते।
अब किसी को प्रभावित नहीं करते हैं, इसलिए लोग पूजा भी करते हैं। यहाँ भूमिया जी की पूजा होती है, चबूतरा बना हुआ है। ये जो बड़ी ये दीवार है इसके पीछे छोटा चबूतरा है भूमिया जी का, जो rajasthan के लोक देवता होते हैं ना भूमिया जी, तो पहले राजा महाराजाओं के वक्त में वीरता से लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त होते थे, उनको भूमिया जी बोला जाता है। तो ये थी स्टोरी।
तो ये गाइड साहब बता रहे हैं जो ये bhangarh है इसको पहले जो है ओल्ड जयपुर, ये ओल्ड जयपुर था, अभी पुराना जयपुर बोलते थे इसको, और अभी जो नया जयपुर है वो यहाँ से 70 किलोमीटर है नया जयपुर जो है।
यहाँ से 70 किलोमीटर।
यार अनस भाई एक बार एक ये बात तो है यार, यहाँ बिना गाइड के जो है फ़ायदा नहीं है, है ना, क्योंकि यहाँ की हिस्ट्री यार आए हैं यहाँ की हिस्ट्री ना पता चले तो क्या फ़ायदा इतनी दूर आके।
बेकार है वो तो, खामा का टक्कर मारते हो फिर फायदा क्या है?
यार मैं तो यही रिकमेंड करूँगा, यहाँ पर आते हो बाहर से बंदा गाइड कर लो, 200-300 रुपये लेता है, आराम से उसका भी हो जाता है काम और तुम्हें भी सारी हिस्ट्री बंदा बता के चले जाता है।
कुछ पता भी तो हो, मान लिया पहले आया हुआ बंदा तो बात समझ में 20 से 25 मिनट में आपको सब जो है ना कंप्लीट डिटेल दे के जाएगा।
20 से 25 मिनट में कंप्लीट डिटेल दे देगा और समझा देगा, फिर अपना खुद फ़ोटो वगैरह जो भी घूमना है वहाँ से पूरे किले में घूमते रहो।
तो हमारे अरशद भाई जो है bhangarh fort के अंदर एंटर करते हुए, अभी तक जो थे वो बाहर के गेट थे, जो मेन गेट है फोर्ट का वो आपके सामने है। और ये जो फोर्ट है ये लगभग 4 किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है।
भाई फर्स्ट और सेकंड तो फ्लोर बंद करेगा, ये थर्ड फ्लोर का गेट है, वो जा रहे हैं अंदर, तो ऐसा कुछ है। ओ भाई भाई क्या व्यू आ रहा है यार थर्ड फ्लोर से, ये देखो मेरे पीछे। ओ भाई